आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी rajma curry. इसके लिए यहाँ पे ये एक कप राजमा है जिसे मैंने रात में ही भिगो दिया था। बहुत अच्छे से फूल गया है ये। अब इसे हम पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे और उसके बाद इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। इसे बनाने के लिए एक प्रेशर कुकर गरम करेंगे और इसमें दो से तीन बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप जो भी तेल खाते हैं उसमें बना सकते हैं इसे। तेल के गर्म होते ही इसमें दो तेज़पत्ता और कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें है दो सूखी लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा और कुछ गरम मसाले हैं, जिसमें है एक बड़ी इलायची, तीन हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और पाँच लौंग। कुछ सेकंड के लिए इन खड़े मसालों को भून लेंगे, फिर इसमें हम 10 से 12 लहसुन की कली डाल देंगे। लहसुन तेल में भुनेगा ना तो ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, तो आप इसमें थोड़ा सा लहसुन ज़रूर डालें। जैसे ही खड़े मसाले भुन जाएंगे इसमें हम प्याज डालेंगे। तो यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज का मैंने इस्तेमाल किया है। प्याज को हमें अच्छी तरह से भुनना है, मीडियम आंच पे भुनेंगे जिससे कि प्याज जलेगा नहीं और बहुत अच्छे से भून करके सॉफ्ट होगा। तो आंच को मीडियम ही रखें और चलाते हुए प्याज को अच्छे से भून लें। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे प्याज जो है ना, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से भुन गया है। तो ऐसे ही प्याज भुना हुआ होना चाहिए। अब इस प्याज में हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे दो बड़े साइज़ के टमाटर का मैंने इस्तेमाल किया है। टमाटर डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ ही नमक डाल देंगे। तो राजमे के हिसाब से स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे और दो मिनट के लिए इसे भुनेंगे। दो मिनट के बाद अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। जितना तीखा आपको राजमा चाहिए उसी हिसाब से लाल मिर्च डालिएगा। डेढ़ चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे इसे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लगभग दो से तीन बड़ा चम्मच, जिससे कि जो मसाले हमने डाले हैं ना इसमें वो जले नहीं और अच्छी तरह से भुन सके। तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है और तेल सेपरेट होने तक ये जो मसाले हैं इन्हें भून लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो जब मसाले अच्छे से भुन जाएंगे ना, आपको लगे कि तेल सेपरेट हो चुका है मसालों से, तब आप इसमें राजमा मिक्स कर लें। तो सारे राजमे को हम यहाँ पे पानी से निकाल करके डाल देंगे प्रेशर कुकर में। अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे और दो मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे। ज़्यादा देर नहीं भूनना है, बस दो मिनट इसे अच्छे से मिलाते हुए भुनेंगे। और अब इसमें पानी डालेंगे। तो एक गिलास, अभी हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और ग्रेवी के लिए पानी बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो एक गिलास यहाँ पे मैंने पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसे मिला लेंगे।
ढक्कन बंद करेंगे और दो सीटी मीडियम आंच पे दो सीटी आने तक इसे पकाएँगे। दो सीटी के बाद अब यहाँ पे फ्लेम जो है इसे बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर का प्रेशर निकल जाने का इंतज़ार करेंगे। यहाँ पे प्रेशर कुकर बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम ढक्कन खोलेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं राजमे के अंदर जो प्याज और टमाटर हमने इस्तेमाल किया है ना, वो बहुत अच्छे से गल गया है। पर यहाँ पे दो सीटी में राजमा बिल्कुल भी नहीं पका है। वैसे दो सीटी में राजमा पकेगा भी नहीं। अब चम्मच की सहायता से हमें क्या करना है कि इसे अच्छी तरह से मिलाना है। तो ऐसा ही हमें चाहिए, इसलिए हमने दो सीटी ही लगाया है अभी। राजमा अभी हमें पकाना नहीं था। अच्छी तरह से मिलाएँगे ना तो प्याज, टमाटर सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बढ़िया सा ग्रेवी बन करके यहाँ पे तैयार होगा। तो अच्छी तरह से हमने इसे मिला लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ पे पानी आप अपने हिसाब से इस्तेमाल करें, जितना पतला गाढ़ा ग्रेवी चाहिए। और ये भी ध्यान रखें कि राजमा अभी पका नहीं है तो राजमे को हमें अभी पकाना है चार से पाँच सीटी आने तक। तो पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से हमने मिला लिया है। यहाँ पे आप ग्रेवी देख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच छोला मसाला। अगर है तो ज़रूर डालें और नहीं है तो इसके जगह पे आप आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर का इस्तेमाल करें। बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे और एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच डाल देंगे बटर। बटर की जगह आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप बिना बटर, बिना घी डाले भी बना सकते हैं। मिला लेंगे इसे अच्छे से और फिर ढक्कन बंद करके मीडियम आंच पे चार से पाँच सीटी आने तक इसे पकाएँगे। आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि राजमा जो है ना अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पे पाँच सीटी लग चुका है। अब इसे चूल्हे से हटा करके रखेंगे ठंडा होने के लिए। जब प्रेशर निकल जाएगा प्रेशर कुकर का, उसके बाद ढक्कन खोलेंगे और अब आप यहाँ पे कलर देख सकते हैं ग्रेवी का। बहुत ही टेस्टी इस तरह से राजमा बन करके तैयार होता है। अगर आप कभी इस तरह से राजमा नहीं बनाए हैं तो आप ज़रूर से बनाइएगा। आप सबको इसका स्वाद बहुत पसंद आएगा। एकदम उंगलियां चाट चाट कर खाने वाला राजमा इस तरह से बन करके तैयार होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से राजमा जो है ना वो पक करके रेडी है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस तरह से राजमा बनाकर। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे, पसंद आए राजमे की, तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा इसे। और चैनल पे नए हैं मेरे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा।